हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका आपके channel financial with Gopi Krishna में स्वागत है। तमाम व्यूवर्स के अनुरोध पर आज हम चर्चा करेंगे एसआईपी पे और आगे कि एसआईपी में कंपाउंडिंग क्या होती है, Power of compounding एसआईपी में काम करती है तो कैसे काम करती है, इस पे हम चर्चा करेंगे। और साथ में हम एसटीपी और एसडब्ल्यूपी पे अगले सेशन पे थोड़ा चर्चा करेंगे, क्या होता है इस पे थोड़ा सा हम आज हिंट देंगे क्या तीनों में अंतर है। एसआईपी में आपके पास से पैसा जो है म्यूचुअल फंड्स में आता है और एसडब्ल्यूपी में आपकी यूनिट्स जो है आपके बैंक अकाउंट्स में अमाउंट के रूप में क्रेडिट होती हैं। एसटीपी जो है एएमसी में आपके एक फंड से पैसा दूसरे फंड में ट्रांसफ़र होता है। अब सवाल ये उठता है कि अगर मान लीजिए किसी ने कहा कि हमको दस हज़ार रुपये की एक एसआईपी शुरू करनी है, आज हम एक ये एक रेकनर चार्ट भी आप लोगों के सामने प्रस्तुत करेंगे, अपने चैनल पर अपलोड करेंगे, जिससे आपको जानकारी मिलती रहे कि कैसे क्या काम करती है। आज हम दो चीज़ों पे चर्चा करेंगे, एक तो Power of compounding क्या होती है और दूसरा जो है होगा आपका S I P patience is the key. S I P में पेशेंस ही, धैर्य ही आपका जो है रिटर्न तैयार बनाएगा। अगर किसी के अंदर धैर्य नहीं है तो एसआईपी में उसका रिटर्न नहीं बनेगा। सबसे पहले हम इसी पे ही आते हैं। एक सज्जन ने जो है 1999 में अपनी दस हज़ार रुपये की एसआईपी शुरू की। दस हज़ार रुपये की एसआईपी उन्नीस सौ निन्यानवे में शुरू की। ये रियलिस्टिक एक्चुअल डेटा है, काल्पनिक डेटा नहीं है। तो उसमें जो है पहले साल उनको छप्पन परसेंट का रिटर्न आया। फर्स्ट ईयर उनको छप्पन परसेंट का रिटर्न आया, यानी कि एक लाख रुपए की वह एक लाख बीस हज़ार रुपये उनका साल भर में जमा हुआ था, जिसकी वैल्यू एक लाख तिरपन हज़ार रुपये हुई। वो बहुत प्रसन्न हुए। नेक्स्ट ईयर जब उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया तो उसमें उनका लॉस हो गया, उसमें उनका साढ़े पाँच परसेंट का लॉस हो गया। लेकिन उन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू रखा। थर्ड ईयर भी लॉस हुआ, फोर्थ ईयर भी उनका लॉस होता रहा। लेकिन जब फिफ्थ ईयर जो है मार्केट में जो है करेक्शन आया फिर से जो है उसमें उनका 18 परसेंट सी ए जी आर उनको मिला। जो पाँच दस हज़ार रुपये जमा कर रहे थे वो, जिसकी वैल्यू पाँच साल में छः लाख रुपए उन्होंने अपने पास से जमा किया था और उसकी वैल्यू हो गई थी जा कर के नौ लाख बयालीस हज़ार रुपये, जो अट्ठारह परसेंट के हिसाब से बनता है। लेकिन उनका इतना फ़ायदा क्यों हुआ? अगर मार्केट ऊपर चल रही होती, एक ट्रेंड में चल रही होती तो शायद उनको इतना गेन ना होता। मार्केट जब बीच में नीचे गई तो उस समय उनको नंबर ऑफ यूनिट्स ज़्यादा मिल रहे थे, एन ए वी रेट नीचे हुआ जिसकी वजह से फंड वैल्यू नीचे आ गई, लेकिन नंबर ऑफ यूनिट्स ज़्यादा मिलते गए और जब मार्केट इंक्रीज हुई तो उनकी वैल्यू बढ़ गई, क्योंकि जो हमारे रिटर्न बनते हैं number of units multiply by N A V, उसी के हिसाब से अपने गेन होते हैं।
ये तो हुआ नंबर एक कि जो है पेशेंस इन द एसआईपी. अब दूसरी चीज़ एसआईपी होती क्या, इसके विषय में कई बार चर्चा किया गया जा चुका है, लेकिन एक बार फिर से चर्चा करते हैं कि एसआईपी आपके ऊपर डिपेंड होती कि आप <clears throat> एक अपना फिक्स अमाउंट जो भी चाहें आप अपनी क्षमता अनुसार हर महीने मंथली किसी पर्टिकुलर डेट पे डिपॉजिट कर सकते हैं। इसके लिए आपका ओटीएम रजिस्टर्ड हो जाएगा। जो डेट जो टाइम आप बताएंगे, जिस दिन बताएंगे, जितना अमाउंट आपके अकाउंट से डेबिट होके आपके फंड्स में ट्रांसफ़र होता रहेगा। कुछ फंड्स में एसआईपी अब जो है कुछ mutual fund एएमसी जो है डेली भी एसआईपी शुरू कर चुकी हैं। डेली का मतलब ये नहीं कि महीने में तीस दिन हमारी एसआईपी डेबिट होगी। चार संडे होते हैं, चार सैटरडे होते हैं, जिस दिन मार्केट क्लोज रहती है। एवरेज ट्वेंटी टू डेज आपकी एसआईपी डेबिट होगी अगर आप डेली एसआईपी कर रहे हैं। इसमें आपका रिटर्न हो सकता ज़्यादा हो जाए। अब दूसरे नंबर पे आते हैं कि जो ये तो एसआईपी का हो गया कि जो है power of compounding. Power of compounding का मतलब ये हुआ कि हमारी कंपाउंडिंग कैसे बढ़ती रहे। इसके लिए एक इलस्ट्रेशन हम आज फिर अपलोड करेंगे इसमें, जिसमें हम ये बताएंगे कि किसी ने मान लीजिए कि दस हज़ार रुपये की एसआईपी अपनी शुरू की, टेन थाउजेंड मंथली की एसआईपी उसने शुरू की और एवरेज रिटर्न बारह परसेंट माना गया कि बारह परसेंट रिटर्न उसको मिलेगा। दस साल बाद जब उसने देखा तो दस साल में उसका पैसा जमा हुआ था बारह लाख रुपए। दस साल में उसने बारह लाख रुपए जमा किया, बारह परसेंट के हिसाब से उसको बाईस लाख चालीस हज़ार रुपये रिटर्न गेन हुआ। अब वो अपनी एसआईपी कंटिन्यू कर रहा, नहीं निकाल रहा पैसा। पंद्रह साल में उसका जमा होगा अट्ठारह लाख रुपए, जिसकी वैल्यू सैंतालीस लाख उनसठ हज़ार, forty seven thousand fifty nine lakhs हो रही। फिर उसको पैसे की आवश्यकता नहीं पड़ी, उसने कंटिन्यू रखा अपना, जिसका रिटर्न जो है बीस साल में जमा हुआ उसका चौबीस लाख रुपए और रिटर्न उसके पास आया इक्यानवे लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये। पच्चीस साल में यही कंटिन्यू रहा। अगर देखेंगे तो इस समय रिटर्न एकदम ही चेंज हो गए। पच्चीस साल में उसका जमा हुआ जाकर के तीस लाख रुपए, लेकिन इसकी वैल्यू हो गई जाकर के एक करोड़ सत्तर लाख रुपए। तो ये पावर ऑफ कंपाउंडिंग है। एसआईपी में जब भी आप पैसा लगावें, एसआईपी के द्वारा पेशेंस रखें, पावर ऑफ कंपाउंडिंग पे विश्वास रखें, आपका रिटर्न हमेशा ही बनेगा। इसी में एक चार्ट हमने और शेयर किया है कि मंथली एसआईपी के द्वारा हम करोड़पति कैसे बने।
हम करोड़पति बनना चाहते हैं, कितने समय में करोड़पति बनना है, कितने अमाउंट की हम एसआईपी करें, कितना रिटर्न आएगा, वो चार्ट हम शेयर कर रहे हैं। एक मैं बताया भी दे रहा हूँ कि अगर 12 परसेंट रिटर्न हम मान के चल रहे हैं, हमको 10 साल में अगर करोड़पति बनना है, उसके लिए हमको चवालीस हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये forty four thousand six hundred thirty six rupees की एक एसआईपी कंटिन्यू करनी होगी। अगर यही पंद्रह साल के लिए करें तो उसमें इक्कीस हज़ार बारह रुपये, और अगर बीस साल में हमको करोड़पति बनना है तो दस हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपये हमको जमा करना होगा। पच्चीस साल में यही अमाउंट अपना पाँच हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये हो जाएगा। आज की डेट में मान लीजिए किसी कोई किसी की एज तीस साल है, पैंतीस साल है, उसकी नौकरी लगी, पाँच छः हज़ार रुपये तो वो आसानी से मंथली निकाल लेगा, और जब वो तीस साल पैंतीस साल की एज में आएगा तो मिलेनियर वो बन चुका होगा। ये हो गई एसआईपी के विषय में Power of compounding और पैसे इन द एसआईपी. हम लखनऊ बेस्ड कंपनी है। आप लोगों की जो क्वेरीज हों कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए, उनके रिप्लाई मेरे द्वारा दिए जाएंगे। जिन लोगों हाँ जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, वे मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार।